तो आज Indian bikes driving three D में हमारा पुलिस स्टेशन कन्वर्ट हो चुका है एक बैंक में। और तो और जो बैंक इस पुलिस स्टेशन में ओपन हुई है वो हमारे पूरी सिटी की सबसे बड़ी और सबसे पहली बैंक है। और इस बैंक में एक तिजोरी भी है जिसमें ढेर सारा रुपया पैसा रोकड़ा है। लेकिन प्रॉब्लम यह है कि इस बैंक में एक फ्रैंक नाम का चोर चोरी करना चाहता है। तो क्या हम फ्रैंकलिन बनके उस फ्रैंक नाम के चोर से फाइट लेके इस चोरी को रोक पाएंगे? आइए देखते हैं। तो भतीजो, आज हमारी सिटी में एक नई बैंक खुली है, जैसा कि आपने अभी देखा होगा। तो उस बैंक में कुछ जॉब्स निकली हैं, तो मैं अभी जा रहा हूँ एक बैंक में एक जॉब ढूंढने, क्योंकि यार वो बैंक खोली है पुलिस वालों ने। अभी पुलिस वालों ने बैंक खोली है तो यार जॉब तो मुझे एक दे ही सकते हैं यार, इतना तो मैं डिजर्व करता ही हूँ। वैसे आप ये देख सकते हैं यहाँ कितने सारे बैनर वैनर लगा रखे हैं। अभी सिंपल सी बात है, जब बैंक खुलेगी तो बैनर्स लगेंगे। भाई बिलबोर्ड कितना बड़ा लगा रखा है भाई, समझ में आ गया कि बैंक है। एंड इस बैंक का नाम है पी वी आई, इसका मतलब जानते हो, पुलिस बैंक ऑफ इंडिया। क्या बात है, ये बैंक पुलिस ने खोली है, जैसा मैंने आपको पहले भी बताया। एंड यार यहाँ सिक्योरिटी कितनी बढ़ा दी गई है। सही है यार, अब ये बैंक बन चुकी है। पुलिस स्टेशन में तो ढंग का फर्नीचर भी नहीं था, यहाँ पे तो यार बैंक है तो पैसे ऐसे तो होंगे ही। वैसे अभी मैं जाता हूँ एंड इनसे बात करता हूँ कि क्या मैं इस बैंक में कोई जॉब कर सकता हूँ। अरे सामने मैडम खड़ी हैं एंड अभी इनसे बात करते हैं। अभी हमें देखते काम करने लगे, वाह, मुझे दिखा रहे हैं कि हम बिजी हैं। हाँ ठीक है मैडम जी, कोई जॉब ऑब मिल पाई? अभी मैडम जी से मैंने बात कर ली है, वो बोल रही है ऊपर जाना पड़ेगा, ऊपर इनकी ब्रांच ओपन हुई है। नीचे यार देख सकते हो जेल में कितने सारे हैं, इन लोगों ने मतलब सी सी टी वी रूम बना दिया है। सी सी टी वी रूम होता है ना जिसमें सी सी टी वी मॉनिटर होती है। एंड ये अच्छा, ये शायद बैंक का ही एडवर्टाइजमेंट है, और लोन वोन लेने का। वैसे हमें तो जॉब चाहिए, तो अभी मैं बात कर लेता हूँ। भाई क्या तंगड़ा ऑफिस बनाया इन लोगों ने, आ, क्या बात है। ये सामने बंदा इसी से बोल देते हैं कि भाई यार मुझे चाहिए एक जॉब, ये बताओ क्या प्रोसीजर है और क्या क्या चाहिए और कैसे मैं कोई जॉब ले सकता हूँ। भाई बंदा बोल रहा था कि मैडम से बात कर लो, ये यहाँ की कैशियर है एंड इन कैशियर से पूछ लेते हैं इनकी जॉब के बारे में कि क्या हमें कोई जॉब मिल सकती है। तो अभी भतीजो इन मैडम ने बोला है कि तुम क्या गाड़ी चला लेते हो। मैंने कहा अबे यार हम तो गाड़ी से ही आए हैं अपनी। तो इन्होंने मुझे एक काम बताया कि अगर वो काम मैंने अच्छे से कर दिया तो हमें जॉब मिल सकती है इस बैंक में। तो उसके लिए हमें क्या करना होगा, जो इनकी जो बैंक की गाड़ी है उसको लेके जाना होगा कहीं और वहां से कुछ सामान लाना होगा। सबसे पहले जो लैपटॉप चलाने की एक्टिंग कर रही है उनसे मैंने चाबी ले ली है। नाउ ये है वो कार एंड अभी इस कार को लेके जाना होगा हमें ए टी एम लेने। भाई इस बैंक में कोई ए टी एम नहीं है और हमें काम दिया गया है कि सबसे पहले तुम क्या वो ए टी एम ला सकते हो। मतलब ये कोई ज़्यादा हार्ड काम नहीं है, बस हमें ड्राइविंग ही तो करनी है। तो अभी चलते हैं यार। वैसे मुझे कुछ भी नहीं करना, बस वहाँ तक जाना है एंड वो लोग ए टी एम इस पर लोड कर देंगे एंड then मैं उस ए टी एम को यहाँ तक ले आऊँगा। बस सिंपल है यार।
यार जिस तरह की की पुलिस इस बैंक में लगी है, इतनी तगड़ी सिक्योरिटी के साथ, जबकि ये एक नई बैंक है, तो लगता है बैंक में माल तो होगा ही और माल होना भी चाहिए, वरना हम चोरी क्या करेंगे। <laughs> तो लॉन्डो सारे रेडी हो जाओ, आज इस नई बैंक में मुझे चोरी करनी है और ये तो हम करके ही रहेंगे। तो तुम लोगों को मैं एक काम बता देता हूँ। देखो मैं जा रहा हूँ उस बैंक के बारे में थोड़ा पता करने, पता चला कि हम नई बैंक में गए चोरी करने और वहाँ कुछ निकला ही नहीं। तो मैं जा रहा हूँ उस बैंक में ये पता लगाने कि उसमें कितना माल है, कितना गोल्ड है, कितना पैसा है। <laughs> आ, आ, पैसा तो उसे पता करने तो मैं जा रहा हूँ, लेकिन तुम लोग यहाँ पर रेडी रहना, जब मैं आऊँगा तुम्हें लेने तो तुम लोग बिल्कुल मुझे रेडी मिलना। तो अभी मैं जल्दी से चलता हूँ इस बैंक के बारे में पता लगाने कि ऐसा तो नहीं इन पुलिस वालों ने बैंक इसलिए खोली हो कि वो फ्रैंक को पकड़ सके, लेकिन फ्रैंक को पकड़ना मुमकिन ही नहीं, नामुमकिन है यार। तो अभी हम जल्दी से अपनी स्कॉर्पियो में बैठ लेते हैं और लॉन्डो तुम यहीं पर रेडी रहना, मैं बस अभी आता हूं पता लगा के कि उस बैंक में कुछ है भी या बस देखने के लिए ही बैंक है। अभी मैं जल्दी से चलता हूं यार, यहाँ पे थोड़ा कायदे से चलना पड़ेगा, चप्पे चप्पे पे पुलिस लगा रखी है, पर फ्रैंक का पुलिस कुछ भी नहीं कर सकती, फालतू में ही पुलिस लगा रखी है यार। अभी मैं अपनी गाड़ी पार्क कर देता हूँ और मस्त तरीके से ये उतारी एंड अभी मैं चलता हूँ यार। कभी भी डरना नहीं चाहिए भाई, इन लोगों को ये नहीं पता चलना चाहिए कि हम बहुत बड़े वाले चोर हैं, इसलिए चुपचाप से कायदे से चलते हैं। इन मैडम से पूछते हैं, मैडम अकाउंट कहाँ खुलवाना है? मैडम बता रही हैं ऊपर जाओ। ओके अभी ऊपर जाने का समय नहीं है मेरा, इनका ऊपर जाने का मतलब ऊपर वाले फ्लोर पे। ओके तो मैं अभी जाता हूँ। एंड भाई यहाँ तो सी सी टी वी बहुत लगे हैं, हमें इन सी सी टी वीयों का भी कुछ ना कुछ प्रबंध करना ही पड़ेगा। वैसे यार यहाँ पे कैशियर मैम बैठी हैं, इनसे मैं बात कर लेता हूँ अकाउंट खोलने के लिए। आ, तो ये कुछ कह रही हैं। आ, अरे अच्छा ये भाई इन मैडम ने बताया कि इन भाई से बात करो, इन भाई से तो मैं बात कर लूँगा, ये सिंपल सा वो फॉर्म दे देंगे कि अकाउंट खोल लो, लेकिन मुझे पता लगाना है कि इनकी तिजोरी में कितना माल है। अभी मैं इनसे बात करता हूँ एंड मैं इनसे बोलता हूँ ऐसा है मैडम मेरे पास है बहुत सारा पैसा और तुम्हारी बैंक है नहीं नहीं, तो मुझे ये तो बताओ कि तुम्हारी बैंक हमारे पैसों को होल्ड भी कर सकती है? मतलब मैं इतना सारा पैसा दे जाऊं और कल को तुम्हारी ब्रांच भाग जाए, पता नहीं कौन सी ये बैंक है, पुलिस बैंक, क्या बैंक, फलाना बैंक, तो भाई मेरा पैसा कौन देगा? मुझे तो नहीं लगता तुम्हारी बैंक में दो रुपए भी हो। सामने जो पैसे पड़े हैं मुझे बस इतने ही लग रहे हैं, इतने तो मैं जेब में डाल के घूमता हूँ यार, ऐसे थोड़ी ना चलेगा। मैं अकाउंट खुलाऊंगा सबसे बड़ा वाला, लेकिन मुझे आपको ये ट्रस्ट कराना होगा कि आपकी बैंक में पैसा भी होता है।
अरे यार रुको, मैं तुम्हें दिखा देती हूँ। ये लो, मैंने पूरा लॉक खोल दिया है, अब जाके तुम देख सकते हो।
अबे यार प्लान सक्सेसफुल हो रहा है। मोहन मैडम पगली ने अपना तिजोरी का दरवाजा खोल दिया है और बोल रही जाके देख लो कितना माल है अंदर, ओ, कितना सारा पैसा है, कितना सारा गोल्ड है। अभी मैं देख लेता हूँ कि क्या क्या पैसा, ओ भाई साहब, भाई फ्रैंक तेरी तो भाई लॉटरी लग गई यार, गोल्ड। और ये लग रहा है पूरा मनी हेस्ट का गोल्ड यहीं रख दिया हो यार, सीजन टू वाला। एंड यार क्या ही कितना सारा पैसा है भाई। ओ, ओ भाई साहब, एंड ओ, इधर भी यार पूरा संदूक भरा है। आहा आहा, पैसा बड़ा मजेदार। अभी जल्दी से चल के बात करते हैं। अरे मैडम वाह क्या बात है, आप तो लगता है कि पूरी सिटी का पैसा इकट्ठा करके बैठी हैं। आप जल्दी से तिजोरी का गेट बंद कर दो भाई, पता चला हमसे पहले कोई और चोरी कर गया। मैडम मैं मुझे बस अब अकाउंट खुलवाना है, अब ये बताओ अकाउंट खुलवाऊं तो खुलवाऊं कैसे भाई? अकाउंट खुलवाने का क्या क्या क्राइटेरिया है, बस मुझे आप ये बता दो।
है ना, मैंने बोला था ना कितना सारा पैसा है मेरे पास, बहुत सारा गोल्ड है और और भी गोल्ड और पैसा आने वाला है। तुम बेटेंशन रहो, बस इस बैंक में अकाउंट खुलाओ, मेरे पास एक टारगेट है उसको पूरा करवाओ, तुम्हारा पैसा सेफ रहेगा।
अच्छा मैडम ठीक है, अब ये बताओ अकाउंट खुलेगा कैसे?
आओ आओ सामने सामने आके बात करो।
भाई बैंक के अंदर उन्होंने घुसवाई दिया है तो मैंने चारों तरफ देख लिया है, यहाँ पर मात्र तीन एम्प्लॉय हैं एंड ये हमारा क्या ही कर लेंगे अगर हम चार लोगों को लेके आ जाएं गन के साथ। वैसे मैं अभी इस बंदे से मैंने बात करी खाता खुलवाने के लिए, तो बोला कुछ डॉक्यूमेंट चाहिए, तो मैंने इसको एक टैबलेट दे दी, गोली दे दी कि भाई मैं अभी आता हूँ डॉक्यूमेंट्स लेके। लेकिन अभी हम डॉक्यूमेंट्स लेके नहीं, अभी हम अपनी पूरी की पूरी गैंग लेके आएंगे। एंड अभी जल्दी से चलते हैं, अपनी गाड़ी में बैठते हैं। यार भाई ये तो चोरी सक्सेसफुल हो ही जाएगी। वैसे आज तक मैंने कई सारी चोरियां की हैं, पर ये वाली चोरी सबसे ज्यादा प्रॉफिट कमा के देगी भाई। तो अभी जल्दी से चलते हैं अपने अड्डे पे और वहां जाके लौंडों को तैयार करते हैं इस बैंक में चोरी करने के लिए। तो भतीजो फाइनली हम ए टी एम ले आए हैं। यार काफी ज्यादा दूर था लेकिन मैं ले ही आया फाइनली। अभी हम यार एक मिनट यार, ये कौन है? अबे ये तो फ्रैंकलिन है ना यार, ये तो वही फ्रैंकलिन है जिसकी शक्ल मुझसे मिलती है। अबे यार मेरे पास एक बहुत तगड़ा आइडिया है, ये फ्रैंकलिन शायद उसी बैंक में काम करता है क्योंकि ये उस बैंक का ए टी एम लेके जा रहा था। अभी मैं एक काम कर सकता हूं, इसकी शक्ल मुझसे मिलती है, उसका मैं फायदा उठा सकता हूं। मैं क्यों ना फ्रैंकलिन बन के बैंक में जाऊं और कम से कम सी सी टी वी तो मैं फोड़ के ही आ जाऊंगा आराम से, और नाम पूरा होगा फ्रैंकलिन का, पकड़ा जाएगा फ्रैंकलिन और चोरी करेगा फ्रैंक। क्या बात है यार, आज तो यार पता नहीं किसका मुंह देख के उठाता, सब अच्छा ही अच्छा हो रहा है, अच्छे अच्छे आइडिया रहा है। ओए ये बताओ वो वो लोग कहाँ हैं यार? आ, अच्छा ओके, तो भाई आपको नहीं समझ में आएगा ये क्या बोल रहा है। ये बोल रहा है वो लोग बस प्रिपरेशन कर रहे हैं, मैं उनसे बोल के गया था फुल रेडी रहना, तो बस अभी जैसे ही वो रेडी होके आते हैं फिर हम करते हैं जाके सीधा हमला। वीडियो में इंटरप्ट करने के लिए सॉरी, वीडियो तो काफ़ी ज़्यादा बड़ी हो रही थी तो मैंने उसे कट कर दी। कल आपको ये वीडियो कंप्लीट मिल जाएगी, इसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक कर लेना, और मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक के लिए ढेर सारा प्यार।